स्वागत और अभिनंदन। आज इस वीडियो के सौजन्य से एक महान गणितज्ञ, भारत के महान गणितज्ञ विश्व प्रसिद्ध रामानुजन के जीवन से जुड़ा हुआ कुछ एक ऐसा रोचक और चमत्कारी अनुभव आपसे शेयर करना चाहूंगा। आपकी जानकारी को बता दें, रामानुजन का जन्म 22 दिसंबर अठारह सौ सतासी कोयम्बटूर जिले के एक गांव में हुआ था। एक वहां के एक अयंगर ब्राह्मण समुदाय से, से पिताजी श्री निवासन के पुत्र थे। घर की हालत बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं थी, आर्थिक स्थिति सुदृढ़ नहीं थी, लेकिन ये बचपन से ही पढ़ने में बहुत रुचि रखते थे, स्पेशली जो है गणित को लेकर के। आखिर ये कैसे बने अंकों के जादूगर? इनके पिता तो एक कपड़ों की दुकान पे एक मुनीम थे, क्लर्क थे छोटे से, उससे गुजारा चलता था। बहुत सारी बातों में ना जा करके जो इस वीडियो का उद्देश्य है लोगों को अवेयर करने का, वो मैं बताऊंगा। ये अपनी माँ के साथ में पूजा पाठ, ध्यान, भजन करते थे जाकर के। माँ की छवि, माँ का प्रभाव इनके ऊपर विशेष रूप से थे। ये आस्थावान थे। इतने बड़े गणितज्ञ होने के बावजूद इन्होंने मांसाहार का कभी सेवन नहीं किया और अपने ब्राह्मण धर्म का पालन किया, आचरण का, क्योंकि सनातन संस्कृति में इंग्लैंड में भी रहे चार पांच वर्ष, लेकिन वहां पर भी शुद्ध शाकाहारी रहे बनकर के। जब ये बचपन में थे तो और विषयों में इनकी बहुत ज़्यादा रुचि नहीं थी, गणित में ही अच्छा लगता था। कक्षा पाँच के बाद, प्राइमरी के बाद में कक्षा छः से उन्होंने गणित से बड़ा अनुराग हुआ, लगाव हुआ। तो इनको थोड़ा कठिन लगा गणित, इनको गणित कठिन लगा। हालांकि ये जानकारी आपको गूगल के द्वारा उपलब्ध ये सेंटेंस नहीं मिलेगा, लेकिन मेरा अनुभव कहता है कि जस्ट लाइक वरदराचार्य, जो कि संस्कृत पाणिनि अष्टाध्यायी पे जिन्होंने भाष्य किया है, जो संस्कृत के विद्वान थे, ठीक उसी प्रकार से, क्योंकि वो बैल थे तो इनको गणित थोड़ा कठिन लगा। तो अपनी माँ से एक बार इन्होंने पूछा कि माँ, गणित के लिए हम कैसे मजबूत बनाएं, कैसे हम अच्छे बने गणित में। तो इनकी माँ ने कहा कि जो हमारी नामगिरी कुल देवी है, इनकी पूजा करो, उपासना करो, जरूर अच्छा होगा।
तो एकांत में अपने गणित के प्रश्नों को हल करते थे और जब हल करते करते थक जाते थे तो इनको फिर नहीं जब हल होता था तो एकांत में फिर माँ नामगिरी के नाम को जप जपने के पश्चात इनके साथ में कुछ एक ऐसा अद्भुत होता था, चमत्कारिक रूप से ये ध्यान में चले जाते थे। ध्यान में जाने के पश्चात जो उत्तर ये खोज रहे होते वो उत्तर इनके दिमाग में तैरने लगता था। वो प्रमेय, वो अंकों की स्थिति जिसको ये जानना समझना चाहते थे। क्योंकि बच्चे मन के सच्चे होते हैं, जब बचपन से इन्होंने साधना किया, आस्था रखी, विश्वास रखा और एक निरंतर एक खोज अपनी जारी रखी गणित में पारंगत होने के लिए, विशेष होने के लिए। जब हम किसी अच्छे कार्य के लिए हम विशेष परिश्रम करते हैं तो निश्चित रूप से जो ब्रह्मांड की शक्ति है या फिर जिनको तुम पे, जिन शक्तियों पे तुम भरोसा रखते हो, चाहे वो गुरु शक्ति हो, शिव शक्ति हो, दुर्गा शक्ति, कोई भी हो, फिर वो शक्ति वाइब्रेटेड हो जाती है और वो तुम्हारी हेल्प के लिए तुम्हारे पास चली आती है, चाहे तो वो तुम्हारे स्वप्न के माध्यम से या फिर ध्यान के या समाधि के माध्यम से या फिर प्रत्यक्ष रूप से भी। ये कहानी है। हाँ, ये प्रक्रिया हठ योग और ध्यान योग के माध्यम से भी संभव हो सकती है कि जो लोग अपने ब्रेन मस्तिष्क का अद्भुत डेवलपमेंट करना चाहते हैं तो उनके लिए kundalini tantra योग एक विशेष प्रक्रिया सिखाता है। अर्थात हमारे यहाँ पर विशेष ट्रेनिंग के कुछ सिद्धांत और थ्योरी, वैज्ञानिक थ्योरी दी जाती है, जिससे कि उनका मस्तिष्क के जो सोए हुए सुसुप्त अवस्था में जो चक्र है या स्थान है या फिर कहो कोशिकाएं हैं या फिर कहो कोई ग्रंथि है, वो वाइब्रेटेड होने लगती है, उसमें ऊर्जा का संचार होने लगता है, गतिमान होने लगती है और ऑटोमेटिक मस्तिष्क विकसित होने लगता है। अन्य लोगों की तुलना में अतिरिक्त वो ऊर्जावान हो जाता है। और इसके साथ ही इसके साथ ही यदि वो चाहें तो किसी भी देवी देवता का आवाहन भी कर सकता है या फिर संपर्क स्थापित कर सकता है ब्रह्मांड के किसी भी देव शक्ति से जो कि शरीर छोड़ के जा चुके हैं इस संसार से। तो अपनी आस्था, अपने विश्वास, अपने सद्भाव, अपने संस्कारों को बनाए रखिए।
दुनिया की चमक दमक में आप अपने को भूले मत। ईश्वर पर भरोसा रखिए, श्रम करिए, सोच अच्छे लोक कल्याण के लिए सोचिए, लोक कल्याण के लिए काम करिए, देखिए फिर। और कुछ अपना ध्यान, कुछ योग का एकांतिक और निरंतर अभ्यास जारी रखिए, फिर देखिए चमत्कार। नामगिरी की त-, की तरह ही जो अन्य देव शक्तियां हैं वो भी काम करती हैं। फिर किसी दिन बोलेंगे इस तंत्र के ऊपर, इस, इन, इन विद्याओं के ऊपर कुछ नया लेकर आएंगे। ओम शांति ओम क्रांति। केवल तैंतीस साल की उम्र में खत्म हुए। तीन सौ, तीन हजार आठ सौ नब्बे के आसपास इन्होंने नए सूत्रों का, नए क्वांटम का, थ्योरी का प्रयोग किया। ओम शांति ओम क्रांति। थोड़ा जीवन हो लेकिन मस्त हो, संसार के लिए उपयोगिता हो तुम्हारी। लोग महत्वाकांक्षाएं पालते हैं, लेकिन व्यक्तिगत हित साधने के लिए, लोगों के कल्याण के लिए काम करो तो तुम, तुम बहुत महा, तुम बहुत विस्तृत हो जाएगा तुम्हारा व्यक्तित्व। ओ।